नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों बात करेंगे मेरे फेवरेट काउंटर्स के बारे में, यानी कि इन्फोसिस के बारे में एंड आईटी स्टॉक्स के बारे में। दोस्तों आप सभी को याद होगा, जो हमारे रेगुलर व्यूअर्स हैं उन्हें तो स्पेशली, कि इन स्टॉक्स पे जब बड़ी मंदी चली, जब सब लोग बियरिश होते हुए दिखे, जब पूरी तरीके से टूटता हुआ दिखा ये सेक्टर, मार्केट की तेजी में भी गिर रहा था, मार्केट की गिरावट में गिरावट को लीड कर रहा था, तब आप सभी के साथ रिकमेंड करा ये क्वालिटी है, ये क्वालिटी स्टॉक्स है, अगर इनके भाव खराब है तो ये आपके लिए मौका है। अब देखिए आप 1370 1380 वाला इन्फोसिस 1560 का हो गया एंड अब आप लोगों को सब कहेंगे बाय के लिए, लेकिन आपके जो वो 200 रुपए यानी कि 15% जो छूट गया एंड काफी लोगों ने जो बेचा उस पैनिक में, उनका क्या, तो वो लॉस हो गया। मैं आपसे ये कह रहा हूं, आप आगे के लिए भी हमेशा याद रखो, अगर आपके पास क्वालिटी है, क्वालिटी स्टॉक्स है, मार्केट लीडर है और पैनिक सेलिंग में वो नीचे आए हैं, तो आपको बेचने का नहीं, उसको एवरेज और खरीदने का मौका ढूंढना चाहिए। अगर आप एक इन्वेस्टर हो तो ए, आप पहले ये समझिए, एक इन्वेस्टर एक ट्रेडर क्या है। एक ट्रेडर है जो प्राइस को फॉलो करता है, अगर प्राइस ऊपर जा रहा है वो ऊपर जाएगा, प्राइस नीचे जाने लगा वो नीचे का सौदा करेगा, सीधी बात है। अगर आप ट्रेडर हो और आप प्राइस के विपरीत रहोगे, आप बुरी तरीके से मार्केट में धो दिए जाओगे, मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि आपके बस की बात नहीं है कि आप प्राइस को अपने हिसाब से चला सको। तो इसीलिए जो बड़े लोग हैं वो चला रहे हैं, आप उन्हें फॉलो करो, उनके आगे निकलने की कोशिश करोगे तो बस धड़ाम हो जाओगे, लेकिन आप आराम से उन्हें फॉलो करोगे तो पैसा बनाना आपके लिए इजी हो जाएगा, थोड़ा सा इजी हो जाएगा। सेम अगर आप एक इन्वेस्टर हो और आप क्वालिटी स्टॉक्स को गिरता हुआ देख रहे हो तो वो आपके लिए अपॉर्चुनिटी है, लॉन्ग टर्म के लिए, मीडियम टर्म के लिए, क्योंकि वो गिरावट जो है वो एक ट्रेडर की वजह से है एंड एक ट्रेडर धीरे से प्रॉफिट बुक करेगा एंड स्टॉक ऊपर आएगा एंड वो गिरावट आपको बड़ा पैसा बनाने का मौका देगी। अब आप करते क्या हो, आप करते हो इन्वेस्टमेंट, लेकिन करते हो ट्रेडर्स का व्यू लेकर, तो ये गलत है। गिरे हुए शेयर में खरीदोगे, पैसा ज्यादा बनाओगे, जल्दी बनाओगे और नीचे की गुंजाइश कम होगी। उठे हुए शेयर को खरीदोगे, क्वालिटी स्टॉक होगा तो पैसा बनाओगे डेफिनेटली। इन्फोसिस जिसने 1750 पे लिया है तो क्या वो पैसा नहीं बनाएगा? बिल्कुल बनाएगा। अगले एक साल में स्टॉक 2000 का है, वो भी पैसा बनाएगा, बस फर्क इतना है उसे टाइम ज्यादा देना होगा, उसे रिस्क ज्यादा ली उसने। देखिए अब 1400 रुपए तक का उसने भाव देखा। दूसरी बात, उसका लॉन्ग टर्म में परसेंटेज के हिसाब से कम बनेगा जिसने लोअर लेवल पे खरीदा। आप कहीं भी खरीद लो क्वालिटी स्टॉक, आपका पैसा बनेगा, लेकिन उस, जब वो नीचे आ रहा है उसे एवरेज करोगे तो बड़ा पैसा बनेगा। अब इन्फोसिस के बारे में बात करें तो इस स्टॉक में 1530 के ऊपर जब ये स्टॉक ने क्लोजिंग दी तो मैंने आपसे कहा था 1580 तक ये जाएगा। दो तीन दिन कंसोलिडेट करा स्टॉक, लेकिन उसके बाद अब ऊपर आने के लिए तैयार है। स्टॉक की बात करें तो 1560 के लेवल्स पे अभी ट्रेड कर रहा है, 1580 तक ये मुझे जाता हुआ दिख रहा है, एक ब्रेकआउट भी हुआ है एंड आईटी स्टॉक्स आज कहीं ना कहीं लीड कर रहे हैं। वो तो मार्केट का सपोर्ट नहीं मिल रहा बिल्कुल भी।
अदरवाइज ये स्टॉक आपको आज ही 1580 का होता हुआ दिख सकता है। तो मैं आपसे कहूंगा अगर आपके पास पोजीशन है तो क्या करें एंड नहीं है तो क्या यहां भी ले सकते हैं, ये सही लेवल है लेने के लिए, डिप का वेट करें, इसके बारे में आप सभी के साथ बात करता हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाता हूं, लेकिन उससे पहले मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप लोग मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज यार इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरी वीडियो आप लोगों तक पहुंचे सबसे पहले। एंड गाइस ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे, समझ में आए, पसंद आए तो प्लीज यार इसको लाइक भी कर देना ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। अब देखिए इन्फोसिस के बारे में बात करें तो स्टॉक में कंटिन्यू जो लोअर लोज लग रहे थे वो लगभग सिक्स थर्टीन हंड्रेड एटी सेवन का जो लो लगा 17 जून वही लो था। उसके बाद कंटिन्यू आप देखेंगे lower highs and higher highs लग रहे हैं। एंड इस बार हायर हाइज में थर्टी फिफ्टीन थर्टी जो स्टॉक का जून के महीने से लेके अभी तक का ऊपर का हायर एंड था वो ब्रेक करा है। अब स्टॉक सीधे 1580 85 की तरफ जा रहा है। स्टॉक का बड़ा रेजिस्टेंस लेवल है यहाँ से एग्जैक्टली हंड्रेड रुपीज ओवर 1665। आप सभी को याद होगा जब 1665 के ऊपर था स्टॉक तो वो 1665 ब्रेक ही नहीं करता था, लेकिन जब स्टॉक के रिजल्ट्स काफी खराब आए, 8% नीचे खुला, तो वो गैप डाउन में जो गैप बना है वो फिल करेगा अब स्टॉक धीरे धीरे करके एंड ये ऊपर जाएगा। अब काफी बड़ी गिरावट आपने आईटी स्टॉक्स में देख ली है, लेकिन अब कहीं ना कहीं ये ऊपर जाने के लिए तैयार है। ऐसे में एक काफी बड़ी और काफी अच्छी खबर भी आई है, आप बड़ी तो नहीं कह सकते लेकिन अच्छी जरूर कह सकते हैं। Infosys open Sydney living lab, तो इन्फोसिस ने कहीं ना कहीं मंडे को सिडनी की लिविंग लैब ओपन करी है, तो ये एक काफ़ी बड़ी और काफ़ी अच्छी खबर है कंपनी के लिहाज से देखा जाए तो। Infosys it will bring together Infosys digital ecosystem including clients, partner, startups, academia academia and government to inspire and nurture innovative digital solutions, the statement added. तो ये कहीं ना कहीं अच्छी चीज़ है जो आप सभी ने देखी है, एक नया स्टार्टअप हो रहा है तो वहां से आप स्टार्टअप भी हो सकता है, बहुत कुछ होगा वहां से। तो एक नया लिविंग लैब चालू करा है सिडनी में, तो ये बहुत अच्छी चीज़ दिख रही है इन्फोसिस के लिए। कल मंडे को, सॉरी इसी वीक मंडे को हुआ ये, तो स्टॉक कहीं ना कहीं आपके रेडार पे होना चाहिए। अब बात करते हैं क्या यहाँ लेना चाहिए, इसका जवाब होगा आप बिल्कुल ले सकते हैं। देखिए क्वालिटी स्टॉक को कभी भी ले सकते हैं आप। अगर आपको लेना है तो बस आपसे मेरी एक ही रिक्वेस्ट होगी कि स्टैगर्ड वे के लिए खरीदने के लिए आप पैसा जरूर रखें। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पे 1 लाख इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो तीस ही हजार करें, अगर डिप मिलती है तो और 20,000 करें। इस तरीके से आप हर गिरावट को खरीदने का मौका ढूंढें। अगर आप एक साथ खरीदते हो तो ये आपके लिए एक थोड़ी प्रॉब्लम वाला विषय हो जाएगा, क्योंकि स्टॉक गिरेगा तो आप कॉन्फिडेंस भी खो सकते हो एंड मार्केट भी अभी हायर एंड पे एक तरीके से देखा जाए तो रिसेंट डेज के हिसाब से, तो वहां से भी अगर करेक्शन आई तो स्टॉक गिर सकता है। इसीलिए आप स्टैगर्ड वे में खरीदें। अदरवाइज आप एक साथ खरीदना चाहते हो तो आपके लिए लेवल अच्छा है, आप समय दोगे तो यहाँ से स्टॉक 1750, 1800 और 1900 रुपए तक अगले 12 महीने में आपको इजीली दिखाएगा। तो ये मेरा पूरा व्यू इन्फोसिस के स्टॉक को लेकर एंड ट्रेडर्स के लिए 1580 85 के टारगेट्स होंगे मेरे शॉर्ट टर्म में, जिसके लिए आपको एसएल रखना होगा आज का लो यानी 1539 1540 के आसपास का। तो ये थी मेरी वीडियो इन्फोसिस के स्टॉक को लेकर, होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.